हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। मेरी तरफ से सभी लोगों को राधे राधे। ये मेरा घी पक रहा है जो मैंने उस दिन आप ब्लॉग में आपको दिखाया था, मक्खन निकाल लिया था, वो मैं आज मैंने इसको पका लिया है क्योंकि आज मुझे फ्रिज साफ़ करनी है। navratri ki tyari यहाँ शुरू हो गई हैं आज से, तो आज मैंने सोचा कि मैं आज फ्रिज साफ़ कर लेती हूँ क्योंकि नेक्स्ट sunday या navratri स्टार्ट है और बीच में नहीं टाइम मिलता है, मंडे टू सैटरडे बिल्कुल टाइम नहीं मिल पाता सफाई का। और आज बना है संडे स्पेशल में ये घी छान के मैं रख ले रही हूँ। आज संडे स्पेशल में बन रहा है ए, आलू की सैंडविच। तो आलू की सैंडविच मैं हमेशा जो आलू का मिक्सचर होता है उसको मैं फ्राई कर लेती हूँ, सिंपल भी बना लेती हूँ, लेकिन सभी लोगों को ये वाला पसंद है। और ये मैं आज खड़े मसाले मैं सिलबट्टे पे पीस कर सब्जी छौंकूँगी तो बनाऊँगी, तो इसलिए उसका मसाला है ये, उसी को बनाने की तैयारी कर, कर ली है मैंने मॉर्निंग में ही। मैं संडे स्पेशल इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मंडे टू सैटरडे ब्रेकफास्ट बहुत कम ही बनता है, क्योंकि सब लोग मॉर्निंग में ही चले जाते हैं तो सारा खाना पूरा बनाना पड़ता है, नाश्ते से सिर्फ काम नहीं चल पाता है। तो केवल sunday sunday ही मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट नाश्ता बनता है, उसके बाद बारह एक बजे तक खाना नाश्ता वास्ता होता रहता है, फिर शाम को खाना बनता है वही तीन चार बजे के आसपास। तो sunday वाला रूटीन सब लेट होता है, कोई चीज़ टाइम से नहीं होती। तो संडे स्पेशल में आज सबने कहा कि उन्हें आलू सैंडविच खानी है, तो फिर मैंने आलू सैंडविच शुरू कर दिया है। प्याज टमाटर कुछ सिंपल रहता है, प्याज टमाटर फ्राई करके इसमें आलू डाल के आलू फ्राई कर देते हैं, नमक मिर्ची हल्की सी डाल देते हैं। और आज चटनी सबने बोला कि नहीं सिलबट्टी की चटनी भी खानी है, तो फिर मैंने कहा सिलबट्टे पे चटनी पीसनी शुरू कर दी। सिलबट्टे की चटनी जो है वो आ, हमारे यहाँ बहुत पसंद की जाती है, लेकिन डेली सिलबट्टे पे चटनी नहीं पिस पाती है, तो मैं कभी-कभी पीस देती हूँ। और मेरे पास सिलबट्टा भी बड़ा वाला नहीं है, ये मैंने आ, अपने पड़ोस से लिया हुआ है, वो परी रहती हैं। मेरे पास जो सिल है वो बहुत छोटा है और उसमें अच्छे से नहीं होता है, पिस पाता है, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगी अभी अगले ब्लॉग में कि मेरा सिल कितना छोटा है। मैं बड़ा लेने की सोच रही हूँ पर यहाँ कहीं जल्दी मिलता नहीं है। ये मेरी चटनी पिस के तैयार हो गई है।
ये देखिए, ये मेरी चटनी बन के तैयार हो गई है। और अब मैं सैंडविच में बैटर लगा के सेक लूँगी। ये शॉर्ट्स की तरह क्या कहते हैं, वीडियो शूट हो गया है। अभी मुझे उतनी अच्छे से शूट करना नहीं आता तो कैमरा इधर उधर हो जाता है तो शूट थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है। और तवे पे हल्का सा घी लगा के दोनों साइड, ब्रेड के दोनों साइड घी लगा के हल्का सा तवे पे घी के सेक लेती हूँ। मेरे पास ब्रेड का ही की भी मशीन, सेकने की मशीन भी है, लेकिन उससे मुझे थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग, लगता है, ऐसा लगता है ज़्यादा टाइम में वो उसे किचन में नहीं लगाना, लगा पाती हूँ क्योंकि किचन में स्विच बोर्ड ख़राब है। इसलिए मैं तब गैस पे तवे पे ही कर लेती हूँ, इस पर भी अच्छे से आसानी से हो जाता है और बिजली की बचत भी हो जाती है। आप मानिए बिजली फटाफट इसी से इसको मैं इसी से सेक लेती हूँ। ये देखिए, बस इसको अच्छे से पलट दिया। आज बहुत सारी सफाई करनी है, इसलिए आज मैंने मॉर्निंग में बिना नहाए ही नाश्ता बना दिया है और सब लोग नाश्ता वास्ता कर लेंगे, उसके बाद सफाई में जुटेंगे। मैं नहीं खाती हूँ बिना नहाए क्योंकि मुझे कान्हा जी को भोग लगाना होता है, उन्हें नहलाना धुलाना होता है, तो मेरा नहाना धोना आज बहुत लेट हो जाएगा। खा, और खाना भी शायद आज मेरा बहुत लेट हो जाए। कान्हा जी को वो उठा दिया है वंशु ने, वंशु नहा चुकी हैं तो वंशु ने कान्हा जी को उठा दिया है। अब उनको दूध दूध पिला दिया है। अब क्या कहते हैं, उनको स्नान स्नान का काम मैं करूँगी, कह रही थी मैं करूँगी, लेकिन मैं उसे करने नहीं देती हूँ क्योंकि वो अभी बहुत छोटी है और वो गिरा विरा देगी, तो इस वजह से मैं उसे भी नहीं करने देती हूँ। और ये मेरी सैंडविच बन के तैयार हो गई हैं। आप भी देखिए कैसी लग रही हैं आपको। अच्छे, मैं सिंपल हैं और ज़्यादा तीखी नहीं बनाई हैं, अच्छे से बन गई हैं। ये देखिए, ये इनके पापा के लिए हैं, हरी चटनी के साथ सैंडविच उन्हें पसंद है तो ये उनके लिए है। और बच्चों के लिए टमाटर के, टमाटो सॉस के साथ ये है। दोनों बच्चे इसको आराम से मतलब पसंद कर लेते हैं, अच्छे से खा लेते हैं। आप भी आइए, आप भी खाइए और बताइए कैसा बना। आप भी आइए, खाइए, बताइए कैसा बना हुआ है। बस सिंपल ऐसे ही बन जाता है। और अब मैं क्या कहते हैं, सफाई करने के लिए आ गई हूँ। झाड़ू मेरी ये नई झाड़ू है, नई झाड़ू में रेशा बहुत होता है, तो अगर उसको ऐसे ही लगाओ तो पूरे घर में वो रेशा फैल जाता है। इसलिए मैं हमेशा नई झाड़ू को पहले उसका रेशा हटाती हूँ। मैं दूसरी ब्रश से हटाती हूँ, पर आज वो ब्रश मिल नहीं रही थी, तो फिर मैं ये बेड साफ़ करने वाली जो ब्रश है उसके पीछे के पार्ट से इसको रगड़ रही थी ताकि ये अच्छे से साफ़ हो जाए। पूरी तरह से नहीं झड़ता है, लेकिन लमसम जितना झड़ पाता है मैं उसको झाड़ देती हूँ ताकि झाड़ू लगाने में ये जो डस्ट है वो ना आए।
अच्छे से इसको निकालने की पूरी कोशिश करती हूँ। थोड़ी बहुत रह जाती है, वैसे मैं पूरी निकाल देती हूँ। ये देखिए पूरी तरह से निकाल दिया है। और इनके पापा मेरी सफाई करने में बहुत हेल्प करते हैं। अगर ये हेल्प ना करे तो काम मेरा होना बहुत मुश्किल है दो बच्चों के साथ। तो इन्होंने कहा लाओ झाल जाला मैं झाड़ देता हूँ।